मैं अपने सभी दोस्तों का स्वागत करता हूँ और सभी दोस्तों का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। और बस मैं ये चाहता हूँ कि आप लोग ऐसे साथ में बने रहिए और मज़ा आने वाला है। बस ऐसे ही टॉपिक है भारत और चाइना के बारे में। तो आज की डेट में अगर विकासशील देशों की श्रेणी में देखा जाए तो ये दो अर्थव्यवस्थाएँ ऐसी हैं कि जो बढ़ रही हैं और हमेशा तुलना भी किया जाता है। हम लोग अगर तुलना करते हैं तो चाइना को लेकर करते हैं कि आज उसके पास इतना ये है, भारत के पास कम है, तो बस उसी के उसमें। तो जैसे भारत को भी ज़िम्मेदारी मिली है जी ट्वेंटी के आयोजन का और जो ग्लोबल साउथ एक समिट हुआ है भारत में, तो जो ग्लोबल समिट है, साउथ समिट है, उसका वो विकासशील देशों का एक समूह है। विकासशील देश वह हैं जो अभी विकास कर रहे हैं, तो भारत उनका नेतृत्व कर रहा है। और चाइना भी जाता है तो वो भी कहता है कि मैं भी नेतृत्व करता हूँ, मैं भी विकासशील देशों का समूह का मैं नेतृत्व करता हूँ, मैं भी आगे बढ़ने के उन लोगों का साथ देता हूँ। लेकिन सभी को पता है वो कैसे साथ देता है। पहले हम भारत के बारे में बात करते हैं। तो भारत अपना ऐसा देश है कि ये खुद का तो विकास कर रहा है। आज जो पूरा विश्व है, जितने भी देश हैं, भारत को एक उभरती हुई अर्थव्यवस्था के रूप में देखते हैं और सभी को पता है कि आने वाला टाइम भारत का है। और जो किसी ने कहा था कि विश्व गुरु बनने का, तो भारत का हमें लग रहा है उस टाइम भी आएगा, बहुत जल्दी आएगा। जिस तरीके से अपना देश अच्छा काम कर रहा है और विश्व के अनेक देशों का विश्वास भी भारत के ऊपर कायम है, तो ऐसे भारत भी पूरे विश्व को लेकर साथ में आगे बढ़ रहा है। हमारे ऊपर, हम लोग के ऊपर बहुत से देशों का विश्वास है। तो वही भारत है कि चाहे अपने दक्षिण एशिया के देश हों, चाहे अफ्रीका के देश हों, जो भी पिछड़े देश हों, भारत के ऊपर विश्वास कर रहे हैं और भारत लेकर उन लोग को नेतृत्व करता है। जब विकसित और विकासशील देशों के बीच में कोई लड़ाई होता है तो भारत इन लोग का पक्ष रखता है और वकालत भी करता है कि नहीं, इन लोग को अधिकार मिलना चाहिए, राइट्स मिलने चाहिए। तो भारत कहीं ना कहीं, लेकिन एक वही चाइना है, उसके यहाँ शायद तेरह हज़ार डॉलर प्रति व्यक्ति इनकम है, जो बहुत ज़्यादा है भारत की तुलना में। लेकिन वो तो मतलब महाशक्ति बनने के कगार पे है। तो अमेरिका अमेरिका से मतलब एकदम टक्कर ले रहा है बराबर, सभी को पता होगा भाई वो बहुत आगे है। इंडिया से देखा जाए तो भारत का तीन गुना बड़ा देश है। तो कहीं ना कहीं उसके पास संसाधन बहुत ज़्यादा हैं और भारत से बहुत ज़्यादा बड़ा है, आप लोग सोच सकते हैं। तो क्या करता है कि अपने भाइयों का गला ही दबा देता है भाई, बिल्कुल सही है, उनका शोषण करके वो आगे बढ़ रहा है। हम लोग देख चुके हैं कि वो कैसा मतलब कर्ज का कैसा जाल बुनता है। जैसे अपनी क्या हुआ है कि अब श्रीलंका को हम लोग जानते हैं कि श्रीलंका को कैसे अपने उसमें फंसा के हम्बनटोटा उसका ले लिया, उसके ऊपर कितना कर्ज खिला के मतलब सब कुछ उसका ले लिया, अपने मकड़ जाल में उसको फंसा लिया। यही हाल चाहे उसके पाकिस्तान के साथ में है। पाकिस्तान को भी अपने चंगुल में फंसा लिया है। तो ये सबका शोषण करता है, बहुत अच्छी तरीके से पकड़ लेता है एक बार, शोषण करता है। लेकिन भारत के मामले में भारत कभी ऐसा नहीं करता है, बल्कि दूसरे देशों को सहारा देता है कि आप लोग भी आगे बढ़िए। तो भारत लेकर नेतृत्व करता है और चाइना भी विश्व मंच पे जब पहुँचता है तो मैं कहता हूँ, वो कहता है कि मैं भी इन लोगों का नेतृत्व करता हूँ, मैं इन लोगों को साथ में लेकर चलता हूँ, लेकिन इन लोगों को छोड़ता नहीं है। सभी को मतलब मौका मिलता है तो इन लोग को तुरंत अब हम लोग देख ही रहे हैं। और आज चाइना की ये स्थिति है कि ये साउथ के मतलब अफ्रीका के बहुत से कंट्री हैं जिसमें ये अपना एजेंडा फैला रहा है। ड्रैगन वाली चाल चल रहा है और वहाँ भी, वहाँ के बहुत से देशों को तो अपना गुलाम ही बना रहा है। वैसे गुलाम नहीं बना रहा है आज की डेट में, गुलाम क्या करना है, मशीनों से सारे काम होते हैं तो गुलाम बनाने से कोई फ़ायदा है नहीं। इसलिए उन लोग को ऐसे गुलाम बनाता है कि कर्ज, बस कर्ज में दबा दो, उनसे पैसे फिर वसूलते रहो किसी तरीके से। तो ये उसका अपना बढ़िया फंडा है और सबको चूस के वो अपना खुद आगे बढ़ रहा है, विशाल बन रहा है, भाई ड्रैगन है तो ज़ाहिर सी बात है। लेकिन भारत, अब लोग जितने भी देश हैं उनका देख कर कि ये कैसे कैसे गरीब देशों को अपने कर्ज के जाल में फांसते हैं, तो मतलब ये चीज़ देख के हमें लग रहा है और देश भी संभल गए हैं या देख रहे हैं पूरे विश्व के जितने भी देश हैं। अभी हम लोगों ने देखा था कि चाइना में निवेश सबसे ज़्यादा होता है और कहीं ना कहीं होता है, भारत से बहुत बड़ा देश है। लेकिन अब क्या होता है कि इन्वेस्टर जो भी लोग हैं, जो विदेशी निवेशक हैं, वो इंडिया में उनका विश्वास होने लगा है कि भारत अच्छा देश है और कहीं ना कहीं अपना देश देखो सबसे अच्छे से इस समय ग्रो भी कर रहा है, आगे बढ़ रहा है। मैं मानता हूँ कि भारत की जनसंख्या 2023 में चाइना को पीछे छोड़ देगा, ये सभी को पता है। तो भारत के ऊपर कहीं ना कहीं मतलब सब लोग पूरा दुनिया देखता है कि भारत सबसे बड़ा बाज़ार है निवेशक के तौर पर। यहाँ पर वो कुछ भी करेंगे सारी चीज़ की खपत हो जाएगी। और भारत का पास मतलब संख्या बल बहुत ज़्यादा है और भारत को इससे भी प्रॉफिट होगा। तो ये अच्छी बात है हम लोग के लिए कि अपना देश अच्छा कर रहा है इस समय, पूरे विश्व में प्रशंसा हो रही है, चाहे वर्ल्ड बैंक की बात हो, चाहे आईएमएफ हो, उन्होंने भारत से कहा है कि भारत बहुत अच्छे रास्ते पर चल रहा है। और इसका एक ही कारण है कि भारत चाहे रूस हो या यूक्रेन हो या अमेरिका के किसी के खेमे में शामिल नहीं हुआ है। ये निष्पक्ष रूप से अपने पर तटस्थ है, इसको किसी की ज़रूरत नहीं है। और इसी चीज़ का फ़ायदा भारत को मिल रहा है। जब आज पूरे विश्व में खाद्यान्न की समस्या उत्पन्न हो गई है, बहुत से देश में भुखमरी फैल गई है, बहुत से तेज में देशों में ऊर्जा की समस्या पैदा हो गई है, ऊर्जा संकट आ गया है, तो वैसे समय में भारत देखो अपनी भूमिका पूरे विश्व पटल पर इसकी बहुत अच्छी बन चुकी है। लोग इसकी आशा की दृष्टि से देखते हैं। तो वही है कहीं ना कहीं वो अपना देश तो बहुत अच्छा कर रहा है। और लगातार देखो अगर देखा जाए जीडीपी में ग्रोथ रेट तो अपने देश का सबसे अच्छा स्तर है। और वहीं देखा जाए तो पश्चिम के जितने भी देश हैं उनकी हालत बहुत गंभीर है, बहुत बुरी है, मतलब अच्छी नहीं है और अपने देश का बहुत अच्छा है। तो आप लोग को भी जानकर खुश होना चाहिए कि अपना देश अच्छा कर रहा है यार। मतलब अगर आप लोग मीडिया से या न्यूज़पेपर या सब देखते होंगे तो उसको पता होगा कि आईएमएफ से हो चाहे वर्ल्ड बैंक से हो, हर जगह से भारत को तारीफ़ मिल रही है कि भारत अच्छा कर रहा है। और इसका यही फ़ायदा है कि भारत किसी के खेमे में शामिल नहीं हुआ, बस इसी से लाभ हो रहा है भारत को। और इधर से रूस से बताओ, मतलब जितना भी हम लोग तेल मंगाते थे वो अरब कंट्री से ही मंगाते थे अपने देश में पूरा तेल। लेकिन जब से यूक्रेन और रूस का युद्ध हुआ और पूरे विश्व में मतलब ऐसे चल रहा है रूस से और पश्चिमी जो कंट्री हैं उनसे झगड़ा चल रहा है। तो ऐसे समय में देखो भारत को रूस से तेल भी मतलब जो इस बाज़ार में जो कीमत है उससे चालीस पचास परसेंट नीचे पर ही मिल रहा है। तो भारत अपनी ऊर्जा ज़रूरतों को अच्छे तरीके से पूरा कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। और भारत ने उससे रूस से तेल मंगाना भी बढ़ा दिया है अपना। तो कहीं ना कहीं अच्छा संकेत है कि हम लोग को दिक्कत नहीं हुई, नहीं तेल ओल की बहुत ज़्यादा किल्लत हो जाती, ऊर्जा की समस्या बहुत ज़्यादा होने वाली थी। जैसा दौर से मतलब आज पूरा विश्व गुजर रहा है, तो ये हम लोग के लिए अच्छी बात है। और आने वाला टाइम बस आप लोग भी दुआ करिए कि अच्छा हो। बस ऐसे मन में था कि हम लोग सोचे कि आप लोग के साथ में डिस्कस करना चाहिए, थोड़ा बहुत देखते रहते हैं न्यूज़ तो हम सोचे कि अच्छी चीज़ें हैं तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना चाहिए। और अच्छा लगा हो तो भाई <laughs> लाइक और सब्सक्राइब कर दो, ठीक है, बाय।